तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को सबसे पहले WWE के ईयर एंड अवार्ड से। तो आपको मालूम होगा कि WWE हर साल या फिर यूजुअली तो अभी हाल फिलहाल में कर ही रही है, साल के एंड में WWE कम्युनिटी टैब पे अपने यूट्यूब चैनल के पोस्ट वगैरह करती है, पोल वगैरह करती है कि मैच ऑफ द ईयर कौन सा था, मोमेंट ऑफ द ईयर कौन सा था, फ्यूड ऑफ द ईयर कौन सी थी। तो सेम चीज़ WWE अभी भी कर रही है because दो हज़ार तेईस एंड हो रहा है। एंड इसको लेकर कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ। अभी मैच ऑफ द ईयर को लेकर WWE ने कल कम्युनिटी पोस्ट करा था, पोल वगैरह रन किए थे तीन चार, अगर आपने नोटिस करा हो, एंड ऑप्शंस दिए थे। एंड उसमें से अभी कौन जीत रहा है वो मैं आपको बता दूं। तो Bloodline Civil War and Gunther versus Drew McIntyre versus Sheamus, ये दो ऑप्शंस थे एक पोल में, जिसमें अभी के हिसाब से ब्लड लाइन सिविल वॉर आगे चल रही है, ये एडवांस कर रही है, यानी कि Gunther versus Drew McIntyre versus Sheamus के मैच की जगह लोगों ने ब्लड लाइन सिविल वॉर यानी कि Roman Reigns and Solo Sikoa versus Jey and Jimmy चुना है। इसके बाद Cody Rhodes versus Brock Lesnar and सामने इनके ऑप्शंस में थे Rey Mysterio versus Dominik Mysterio. And ये जो है रेसलमेनिया का मैच था रे मिस्टीरियो डोमिनिक मिस्टीरियो का, यहाँ पे जो है Cody Rhodes versus Brock Lesnar आगे एडवांस कर रहे हैं, यानी कि इनका मैच लोगों को ज़्यादा पसंद आया। बैकी लिंच वर्सेस ट्रिश स्ट्रेटस, ये पेबैक वाला मैच। एंड दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे मेंस मेनिया शोकेस, एंड यहाँ पे फैंस ने पिक करा है बैकी लिंच वर्सेस ट्रिश स्ट्रेटस के मैच को, ये जो है वोट्स में भी आगे चल रही हैं। देन आता है Gunther versus Chad Gable versus Charlotte Flair versus Rhea Ripley, and यहाँ पे जो है, अ, गुंथर वर्सेस चैड गेबल आगे चल रहे हैं। तो ये कुछ फैंस ने पिक करा है। अब लोग काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हैं वोटिंग देख के Bloodline Civil War versus Gunther McIntyre and Sheamus के मैच की वोटिंग से। क्यों शॉक्ड हैं? क्योंकि ये Gunther versus McIntyre versus Sheamus का मैच बहुत ही कमाल का था रेसलमेनिया का, शायद आपको याद भी होगा, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। एंड इस मैच को बहुत ही ज़्यादा कम वोटिंग मिली है Roman Reigns, Solo Sikoa and Usos के मैच के मुकाबले। हालांकि वो मैच भी अच्छा था, लेकिन still Gunther and Sheamus and ये मैकेंटायर वाला मैच रेसलमेनिया वाला वो बहुत तगड़ा था, लोग उसको उसी टाइम से कह रहे हैं कि मैच ऑफ द ईयर होगा ये, लेकिन ये तो पीछे रह गया, आखिर क्यों? अब मैं आपको बता दूं, आप देखोगे यहाँ पे वोटिंग में बहुत आगे है ब्लड लाइन सिविल वॉर। इसके पीछे ये मैं रीज़न नहीं दूंगा कि ये स्टोरी वगैरह अच्छी थी या फिर ऐसा कुछ नहीं है, वो तो चलो होगी होगी, लेकिन मेनली ना ये रोमन रेंस की वजह से ज़्यादा वोटिंग अर्न कर रही है। क्यों? क्योंकि भाई इंडियन फैंस वोट कर रहे हैं इस चीज़ के लिए। आ, आपने नोटिस करा होगा कि अगर आप कम्युनिटी पोल वगैरह देखोगे तो वहाँ पे अगर इंडियन ऑडियंस है किसी चैनल की तो वो सिर्फ और सिर्फ रोमन को वोट करेंगे, चाहे सामने कोई भी हो। एंड आपको मालूम होगा कि WWE के यूट्यूब चैनल के ऊपर मैक्सिमम इंडियन सब्सक्राइबर्स ही हैं। अगर इंडियंस नहीं देखते WWE की वीडियोस तो इतने सब्सक्राइबर्स ही नहीं होते उनके। एंड ये चीज़ यूनिवर्सल ट्रूथ है, एंड इसीलिए कम्युनिटी पोल पे भी, कम्युनिटी पोस्ट पे भी इसका अफेक्ट पड़ रहा है। मैं आपको लिख के दे सकता हूँ, रोमन रेंस का बेकार से बेकार मैच अगर WWE ऑप्शन में डाल देती तो भी उसे ही वोट जाता। तो अभी के हिसाब से ये वोटिंग में गड़बड़ आई है इंडियन फैंस की वजह से, एंड पूरे वर्ल्ड वाइड फैंस परेशान है कि भाई ये क्या हो गया अचानक से। असलियत हमें पता है कि अच्छा हमारे ही लोग हैं जो ये सब कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Charlotte Flair को लेके। थोड़ी और बैड न्यूज़ है शार्लेट को लेके।
Charlotte के लिए बैड न्यूज़ का सिलसिला खत्म हो नहीं रहा है अनफॉर्चुनेटली। ये बैड न्यूज़ पे बैड न्यूज़ आते जा रही है। पहले तो सबसे बड़ी बैड न्यूज़ यही है कि उन्हें रेसलमेनिया मिस करना पड़ेगा। नौ महीने के लिए वो गायब होने वाली हैं। That means कि उसमें रेसलमेनिया, रॉयल रंबल सब लपेटे में आ जाएगा एंड बेचारी की अपॉर्चुनिटीज चली जाएगी। हालांकि ऑलरेडी काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ मिल चुकी है शार्लेट को, बट स्टिल रेसलमेनिया भाई ड्रीम होता है सबके लिए, भले कितनी बार पूरा हो जाए, बार बार चाहिए होता है लोगों को। अब अभी के हिसाब से पी डब्ल्यू इंसाइडर थोड़ी और बैड न्यूज़ शेयर करती है। Charlotte Flair is slated to undergo knee surgery in the weeks ahead. Uh, the injury was described as likely worse than just a torn ACL and that there were additional knee surgery injuries. I'm sorry, surgery करा। तो Charlotte Flair जो है ना नी सर्जरी के लिए बिल्कुल प्रिपेयर्ड है एंड इसके बाद इनका रिहैब चालू होगा। लेकिन अभी के हिसाब से मैं आपको बता दूं कि जितना एक्सपेक्टेड था कि इनकी इंजरी होगी उससे भी खतरनाक इंजरी, यानी कि उससे भी ज़्यादा जो इनके लिए पेनफुल होगी फॉर श्योर। मैंने आपको कहा था उसी टाइम कि जिस तरीके से शार्लेट रिएक्ट कर रही थी वो देख के ही लग रहा था कि ये कोई नॉर्मल इंजरी नहीं है। टॉर्न एसीएल पहले लग रहा था लोगों को कि है टॉर्न एसीएल वो नीचे वाला वही नी का हिस्सा होता है, अगर सिर्फ वो होता तो शायद इन्हें थोड़ा ईजी होता रिकवर करना, लेकिन उससे भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स है शार्लेट को, उससे भी ज़्यादा इंजरी जो इनके लिए जटिल हो चुकी है। तो अभी के हिसाब से एडिशनल नी इंजरीज पाई गई है जो कि रियली काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है शार्लेट के लिए। उन्हें ज़्यादा स्पेसिफाई करा नहीं गया, लेकिन अभी के हिसाब से बैड न्यूज़ तो ये और ज़्यादा उनके लिए। आगे बढ़ते हैं गैस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है aj styles को लेके। तो फिनोमिनल वन aj styles क्या बनने वाले हैं EVIL AJ Styles? अगर आपको नहीं पता तो बता दूं, अगर आपने aj styles का टीएनए वाला रन देखा होगा तो आपको मालूम ही होगा। अगर आपको नहीं मालूम उनके टीएनए रन के बारे में तो मैं आपको बता दूं कि aj styles टीएनए के अंदर लोन वुल्फ वगैरह की तरह से जाने जाते थे एंड उनका एक टीएनए का रन आया था जब वो एविल वेज करके थीम सॉन्ग पे एंट्री करते थे एंड बहुत डोप लगते थे भाई, बिलीव मी। फिनोमिनल वाला इनका जो थीम सॉन्ग है ना अभी करंट वाला जो ये लेकर आए थे डब्ल्यू डब्ल्यू में, वो भी काफ़ी अच्छा थीम सॉन्ग है I know, लेकिन वो एविल वेज वो भी काफ़ी अच्छा थीम सॉन्ग है। तो माना जा रहा है कि वो वाला थीम सॉन्ग वापस आ सकता है। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर टीएनए इंपैक्ट किसी के राइट्स नहीं है। aj styles के पास अगर मैं गलत नहीं हूँ तो वो थीम सॉन्ग है एंड पहले भी डब्ल्यू डब्ल्यू ने किसी वीडियो पैकेज में शायद ये चीज़ यूज़ करी हुई है, तो डब्ल्यू डब्ल्यू चाहे तो इस चीज़ को यूज़ कर सकती है because aj styles का I guess उसके ऊपर कंट्रोल है, टीएनए का कोई भी कंट्रोल नहीं है। तो ये थीम सॉन्ग वापस आ सकता है। एंड स्पेशली मैंने आपको बताया कि जो स्मैकडाउन की टेपिंग हुई है वहाँ पे AJ Styles full black dressed थे एंड टीएनए वाले रन के अंदर aj styles कुछ इसी तरीके से दिखते थे। वो आते थे ऊपर से कोट ब्लेजर वगैरह पहन के फुल एंड लोन वुल्फ की तरह उनका गिमिक दिखाया जाता था। तो aj styles को उस टाइम काफ़ी लोग पसंद करते थे, टीएनए वाले उस रन में काफ़ी वो डोप दिखते थे। एंड सेम चीज़ डब्ल्यू डब्ल्यू लग रहा है कि करने वाली है because हमने जो ऊपर ऊपर से देखा है स्पॉइलर, उसमें जो प्रोमो कट कर रहे हैं aj styles वो कुछ उसी तरीके से वाइब्स आ रही है। अब ये भी कैरेक्टर ट्रांजिशनिंग है करंटली जिस तरीके से मैकेंटायर की हुई, तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में आपको ये एविल वेज थीम सॉन्ग वापस आते हुए दिखे, डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू इसको यूज़ करते हुए दिखे और मे भी हो सकता है कि aj styles और एविल रूप पकड़ें। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Sami Zayn को लेके। एक अनफॉर्चुनेट न्यूज़ है Sami Zayn को लेके।
अब WWE हो सकता है कि Sami Zayn को वापस इस लेवल का पुश ना दे जो कि WWE ने साल 2023 में दिया। प्रॉब्लम कहाँ आ रही है मैं आपको बता दूं, प्रॉब्लम आ रही है कि WWE पुश तो दे देती है Sami Zayn को, पुश मेंटेन भी होता है दो महीने, लेकिन उसके बाद चीज़ें फिर डाउन हो जाती है। अभी भी Sami Zayn को एंट्रेंस पे रिएक्शन मिलता है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा ऐसा मिल रहा है जो किसी को नहीं मिल सकता। बहुत सारे रेसलर्स हैं जो रिएक्शन लेके आते हैं एंड किसी का भी थीम हिट कर दोगे तो रिएक्शन कुछ ना कुछ मिलता ही है। हाँ, Sami Zayn को थोड़ा ज़्यादा जरूर मिलता होगा, मैं इस चीज़ को डिनाई नहीं कर सकता, लेकिन जो WWE ने पहले बनाया था Sami Zayn को रेसलमेनिया 39 से पहले, वो तो पक्का मोमेंटम खो चुका है, सबको मालूम है। स्पेशली केविन ओवंस और अलग हो गए उनसे तो मोमेंटम और चला गया। एंड अब माना जा रहा है कि और अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा बची नहीं है Sami Zayn के पास कि वो WWE से और बेटर बुकिंग ले, यानी कि वो जो सपना है वर्ल्ड चैंपियन बनने का वो शायद सपना ही रह जाएगा। एक टाइम को केविन ओवंस का सपना वापस से पूरा भी हो सकता है, लेकिन Sami Zayn के लिए वो चीज़ इम्पॉसिबल लग रही है अभी के हिसाब से। तो I don't think कि WWE ने जितना चांस दिया है इनको Sami Zayn को 2023 में, वो वापस देने वाली है, मुझे ऐसा लगता है। बाकी अपनी आखिरी स्टोरी कवर कर लेते हैं गैस, जो कि है jey uso को लेके। क्या jey uso ट्रेड किए जाने वाले हैं फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन में या फिर नहीं? देखो अभी तक हम लोग को मालूम है कि जो jey uso हैं वो Jimmy Uso के साथ फ्यूड करने वाले, मैच करने वाले रेसलमेनिया 40 में, जो कि कंफर्म है होने वाला है। लेकिन क्या इसके लिए वो स्मैकडाउन में ट्रेड किए जाएंगे? शुरुआती में बताया गया था जब वो स्मैकडाउन से रॉ में गए थे कि जब वो Jimmy Uso से फ्यूड करने लगेंगे, यानी प्रोबेबली रॉयल रंबल के आसपास, उनको वापस से डाला जाएगा स्मैकडाउन में ट्रेड करके। लेकिन अभी के हिसाब से माना जा रहा है कि लगता नहीं है कि WWE वो ट्रेड वाला एंगल चलाने वाली है, शायद वो चीज़ ना हो। सीधा हो सकता है कि ये लोग फ्यूड करें फ्री एजेंट बन के, कभी Jimmy Uso इन्वेड कर दे रहे हैं रॉ में जाके jey uso को अटैक करने के लिए, तो कभी jey uso इन्वेड कर दे रहे हैं स्मैकडाउन को Jimmy Uso पर अटैक करने के लिए। तो वो चीज़ हो सकती है। जरूरी नहीं है कि WWE ऑफिशियली ऐसे अनाउंस करे कि jey uso ट्रेड किए जा रहे हैं स्मैकडाउन में या Jimmy Uso ट्रेड किए जा रहे हैं रॉ में। हो सकता है कि ये दोनों एक दूसरे के ब्रांड को इन्वेड कर करके फ्यूड करें एंड शायद ये चीज़ थोड़ी और ज़्यादा बेटर होगी। बाकी आपके थॉट्स आप लोग कमेंट करके बता सकते हो। इस वीडियो के लिए यही अपडेट्स है। I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिले तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम में आपको और भी ऐसी WWE की न्यूज़ रूमर अपडेट्स मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।